स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा आठ में विषय गणित का प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण परीक्षा 2022 का पेपर, जो कि 80 नंबर का आने वाला है। यह आपका लेटेस्ट पेपर है, इसी हिसाब से आपका पेपर आने वाला है, तो कंफ्यूज नहीं होना है आपका, इसी हिसाब से इसी ब्लूप्रिंट पर पेपर आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। निम्न में से कौन सी परिमेय संख्या योजक तत्समक है? परिमेय संख्या है योजक तत्समक, योज्य पूछ रहा है मतलब कि जीरो आना चाहिए तो जीरो उत्तर हो जाएगा, और अगर गुणात्मक तत्समक पूछता तो एक उत्तर होता। अगला है माइनस पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा? गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम माइनस पाँच का हमें पता है माइनस पाँच में किसका गुना करें कि बराबर में एक आ जाए, वही इसका गुणात्मक तत्समक होगा। तो इसका करेंगे माइनस एक बट्टे पाँच से गुना, जिससे कि माइनस पाँच से माइनस पाँच कट जाएगा और एक उत्तर आएगा। तो उत्तर क्या हो जाएगा? सी माइनस का एक बट्टे पाँच। प्रश्न नंबर तीन है छः एक्स बराबर बारह का हल बताइए। तो देखिए एक्स बराबर क्या हो जाएगा, छः दूसरी तरफ आने पर भाग में परिवर्तित हो जाएगा तो दो उत्तर आ जाएगा, सी उत्तर हो गया दूसरा। अगला है समीकरण दे रखा है दो एक्स माइनस तीन बराबर पाँच, तीन उधर जाएगा तो दो एक्स बराबर कितना हो जाएगा आठ, एक्स बराबर आठ बटे दो मतलब कि चार। अगला है तीन बट्टे एक्स बराबर माइनस तीन है तो एक्स का मान बताना है, तो एक्स बराबर माइनस तीन बट्टे तीन हो जाएगा मतलब कि माइनस एक या फिर माइनस का तीन बट्टे तीन उत्तर हो जाएगा। तो माइनस का तीन बट्टे तीन कहाँ पर है, ये रहा बी, बी उत्तर हो जाएगा। नौ का वर्ग बताना है, नौ का वर्ग हमें पता है वर्ग बताना है तो किस कितना हो जाएगा, वर्ग का मतलब होता है उसी संख्या को दो बार गुना करना, इक्यासी उत्तर आ जाएगा। अगला है सौ का वर्गमूल, वर्गमूल मतलब अंडर रूट सौ, तो अंडर रूट कितना है दस गुना दस, एक संख्या बाहर निकाल लेंगे दस उत्तर आ जाएगा। अगला देखिए पंद्रह हज़ार छः सौ पैंसठ का घनमूल निकालना है, घनमूल मतलब पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस, क्यूब रूट निकालना है बच्चों हमें, किसका क्यूब रूट होता है ये, हम अगर पंद्रह गुना पंद्रह गुना पंद्रह करेंगे तो हमें पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस मिलेगा, जो कि इसमें ऑप्शन में नहीं है, इसका उत्तर पंद्रह आना चाहिए, ऑप्शन में नहीं है। किसी विद्यार्थी के चालीस विद्यार्थियों में से साठ परसेंट प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए तो प्रथम श्रेणी विद्यार्थियों की संख्या क्या होगी?
साठ परसेंट प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए हैं चालीस में से, तो चालीस का साठ प्रतिशत निकाल लेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार गुना छः चौबीस उत्तर हो जाएगा, तो बी उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, दो की घात माइनस चार का गुणात्मक प्रतिलोम, दो की घात माइनस चार गुणात्मक प्रतिलोम हमें पता है ऐसी संख्या होती है जिसका गुना करने पर एक आना चाहिए। तो दो की घात माइनस चार का मतलब होता है एक बट्टे दो की घात चार, मतलब कि एक बट्टे सोलह। इसका गुना होगा सोलह से, जब भी ये एक आएगा तो सोलह उत्तर हो जाएगा सी। बारह की घात जीरो, किसी की भी घात जीरो होने पर संख्या एक आती है तो एक उत्तर हो जाएगा। बारह एक्स छत्तीस का सार्व गुणनखंड है, सार्व गुणनखंड क्या हो जाएगा, बारह एक्स और छत्तीस का बारह हो जाएगा, बारह उत्तर ए। चित्र में दिए गया आलेख कैसा है हमें पता है, ये हमारा बार ग्राफ दंड आलेख है, ए उत्तर हो जाएगा। दस एक्स प्लस पाँच प्लस छः का सामान्य रूप पचास प्लस छः मतलब कि छप्पन, बी उत्तर हो जाएगा। कोई संख्या दस से विभाजित होती है तो क्या होता है, संख्या का योग दस हो, नहीं गलत है ये। संख्या में इकाई के स्थान पर जीरो व पाँच हो, ऐसा भी गलत है। संख्या की इकाई के स्थान पर सम संख्या हो या फिर इकाई के स्थान पर जीरो हो, बिल्कुल सही है। सभी संख्याएँ जिसमें लास्ट में जीरो होता है इकाई पर, वे दस से विभाजित होती हैं। अगला है कोष्टक में दिए गए उत्तर से सही उत्तर चुनना है। माइनस दो से बड़ी परिमेय संख्या जीरो होगी। अगला x से पाँच अधिक x plus पाँच उत्तर हो जाएगा। वर्गों में विकर्णों की संख्या, वर्ग में विकर्ण कितने होते हैं, विकर्ण होते हैं दो, दो उत्तर हो जाएगा। अगला है दो सौ पचहत्तर के वर्ग में इकाई का अंक क्या होगा, मतलब इकाई वर्ग मतलब इसी संख्या को दो से दो सौ बहत्तर से और गुना करेंगे, मतलब दो दूनी चार, तो चार आना चाहिए, तो चार उत्तर हो जाएगा इकाई में। अगला है पचास का पचास प्रतिशत का मान, पचास का पचास प्रतिशत, पचास गुना पचास बट्टे सौ हो जाएगा। जीरो से जीरो गया, जीरो जीरो पचम पच्चीस उत्तर आना है, पच्चीस उत्तर आ जाएगा। अगला है सात एक्स माइनस बयालीस का गुणनखंड होगा। देखिए सात इसमें कॉमन आ जाएगा, एक्स प्लस एक्स माइनस छः बच जाएगा। सात एक्स माइनस छः कहाँ पर है, देखिए दूसरा दूसरा है, दूसरा सही हो जाएगा। मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो गुण जीरो जीरो कॉमा जीरो होते हैं। एक सौ बत्तीस के अंकों को उलटते पलटने वाली संख्या कौन सी है, दो तीन एक हो जाएगी।
अगला देखिए, सत्य असत्य बताना है। दो व ज़ीरो के मध्य की परिमेय संख्या माइनस एक होती है, असत्य है। Y plus नौ बराबर चार में y का मान माइनस पाँच होगा, असत्य है। अगला है, सॉरी, इसमें देखिए माइनस पाँच प्लस नौ बराबर चार होता है, इसमें सत्य करना है आपको बच्चों। अगला देखिए, बहुभुज के सभी वही कोणों की योग तीन सौ साठ होता है, बिल्कुल सही है, ट्रू हो जाएगा। जिस मूल्य and particle is sold at which price of cost price, सत्य है। सॉरी, कॉस्ट प्राइस पर तो खरीदते हैं, ये तो बेचने का पूछ रहा है, तो बेची जाती है तो फॉल्स हो जाएगा। ए की घात एम प्लस गुना ए की घात एन क्या हो जाएगा, ए एम प्लस एन होना चाहिए, यहाँ पे गुना है तो ये गलत हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा गुणनखंड, ये देखिए एम स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर है, मतलब A square minus B square, तो A plus B A minus B, बिल्कुल सत्य है। एक संख्या है नौ से विभाजित हो है, यदि अंकों का योग नौ से विभाजित हो, बिल्कुल सत्य है। मिलान करना है, देखिए कितना हो जाएगा छः एक्स वाई पहले का, इसका गुना करेंगे X square Y square Z square हो जाएगा, पच्चीस वाई क्यूब है, कितना हो जाएगा इसका उत्तर सी से मिलाएंगे, ए ए ए ए क्यूब हो जाएगा, एक्स बट्टे वाई का योज्य प्रतिलोम माइनस का एक्स बट्टे वाई हो जाएगा। इस तरह से मिलाने। अब लघुत्तरात्मक प्रश्नोत्तर है, हमें नंबर लाइन पर पाँच बट्टे चार को बताना है, नंबर लाइन बनानी है और पाँच बट्टे चार पर बताना है। तो इसका सॉल्यूशन हम डिटेल में आपके लिए लेकर आएंगे। पहले प्रश्न देख लेते हैं सभी। देखिए इनको हल करना है, सभी को जोड़ देंगे, ल सपा आएगा पाँच, तीन एक्स प्लस दो एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा छः एक्स, तो छः एक्स बट्टे पाँच उत्तर हो जाएगा। इसमें एक्स का मान निकालना है हमें, ए बी सी में भाई इसको एक्स का मान निकालना है, तीनों का योग एक सौ अस्सी होता है, या फिर ये एक सौ अस्सी देखिए भा ये सरल रेखा है, एक सौ अस्सी में से नब्बे गया तो नब्बे डिग्री आ जाएगा एक्स। अगला देखिए संख्या दे रखी है, नौ से विभाजित होती है, हमें जांच करनी है, डिटेल में करेंगे। ए और बी का मान ज्ञात करना है इसमें, ये भी करेंगे। अगला देखिए खंड बी में समीकरण दे रखा है, हमें उत्तर की जांच करनी है, तीन एक्स बराबर दो एक्स प्लस अट्ठारह, हल करना है और उत्तर की जांच भी करनी है, ये भी हम डिटेल में करेंगे पेपर पे। अगला देखिए वृत्त है, आलेख को देखकर निम्न प्रश्नों के उत्तर देने हैं। वृत्त आलेख यहाँ पे दिया हुआ है देखिए।
तो इसके पहला प्रश्न देखिए, एक दिन में बच्चों के सोने की समय, गृह कार्य में व्यतीत समय खेल से कितना अधिक है, स्कूल एवं खेल में व्यतीत समय का अनुपात। अगले में देखिए वर्गमूल ज्ञात करना है सात सौ उनतीस का, प्रश्न नंबर तेरह में हज़ार का घनमूल ज्ञात करना है। प्रश्न नंबर चौदह में एक सौ दो की घात दो का मान सार्वजनिक रूप से ज्ञात करना है। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए, मान ज्ञात करना है, इनको भी हम डिटेल में सॉल्व करेंगे। किसी दो में मान ज्ञात करना है किसी दो का। अगला देखिए, निम्नलिखित के व्यंजकों के गुणनखंड ज्ञात करने हैं किन्हीं दो के, तो ये भी हम डिटेल में करेंगे। अगला है, आकृति दी हुई है, उसमें हमने A B C D E F के निर्देशांक ज्ञात करने हैं, ये भी हम डिटेल में करेंगे। खंड स आ जाएगा फिर आपका, जो कि चार चार अंक के होंगे आपके, जिसमें आकृति दी हुई है जी यू एन एस और आर यू एन एस, उनमें हमें एक्स और वाई की लंबाई ज्ञात करनी है। अथवा में प्रश्न दिया हुआ है, इसको भी देखेंगे। अगला देखिए चार नंबर में निम्नलिखित सूचना देने वाले का हमें पाई चार्ट बनाना है, ये संख्या दी हुई है, इससे हमें पाई चार्ट बनाना है। और नीचे हमें कुछ घंटों की सूची दी गई है, हमें इससे बारंबारता सारणी बनानी है और एक दंड आलेख भी बनाना है, ये भी हम डिटेल में करेंगे। नीचे देखिए ग्राफ भी आपका बिल्कुल बना हुआ आएगा, आपकी बुकलेट मिलेगी, आपको पता होगा। अब की बार आपको घर ले जाने के लिए पेपर नहीं मिलेगा, इसी प्रकार से एक बुकलेट मिलेगी जिसमें प्रश्न और उत्तर दोनों लिखने होंगे आपको। प्रश्न नंबर बीस देखिए, फैबिना ने बारह हज़ार पाँच सौ तीन वर्ष के लिए बारह प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार लिया। यदि वह राशि इतने ही समय के लिए कौशल्या ने उसी उतने ही दर से समय के लिए साधारण ब्याज पर ली, तो बताओ किसका ब्याज अधिक देना पड़ेगा और कितना, वो बताना है। और अथवा में अलग प्रश्न है, किसी चौराहे पर आवागमन गत वर्षों की तुलना में दस प्रतिशत वृद्धि होती है। यदि इस वर्ष में बार पंद्रह हज़ार चालीस वाहन एक दिन में गुजरे तो गत वर्ष कितने वाहन गुजरे होंगे, क्या संख्या ज्ञात करनी है। प्रश्न नंबर इक्कीस देखिए, समय और दूरी के बारे में हमें कुछ जानकारी दी गई है, इससे हमें रेखिक आलेख बनाना है। और अथवा में हमें वर्ष और दिन दिए हुए हैं, इससे हमें रेखिक आलेख बनाना है। वो ग्राफ दिया हुआ है, उसी पे आपको बनाना है। तो बच्चों ये था हमारा पूरा पेपर डिटेल में, इसी हिसाब से हम पूरा सॉल्व भी करेंगे। हमने छोटे प्रश्न तो आपको सभी बता दिए हैं, बड़े प्रश्न आपको आज ही हमारे चैनल पर उपलब्ध होंगे ताकि आप पूरे में से पूरे नंबर ले पाएँ। तो जुड़ रहिए, दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।